नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Sangeeta's Pen में। आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे, आप सभी स्वस्थ और मस्त हैं। इसके लिए कमेंट में जय माता दी अवश्य लिखें। आज के इस वीडियो में बात करूंगी कि सावन का महीना कब से लग रहा है और इस बार सावन में कितने सोमवार आ रहे हैं। साथ ही ये वीडियो पूरे सावन के महीने के व्रत त्योहारों के विषय में होगा, तो वीडियो में अंत तक बने रहें और वीडियो की कोई भी बात आपको उपयोगी लगे तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इस महीने यानी कि सावन के महीने में 2024 में बहुत ही शुभ संयोग भी बन रहे हैं और बहुत सारे व्रत उपवास आ रहे। सावन का महीना ही चारों तरफ हरियाली से भरा हुआ होता है, झमाझम बारिश हो रही होती है और बहुत ही सुंदर दृश्य होता है। और सावन में शिवरात्रि भी आती है, सावन की शिवरात्रि जो मासिक शिवरात्रि होती है। तो इन सभी जानकारियों के लिए विस्तार से जानने के लिए आप चैनल पर बने रहें। कोई भी जानकारी उपयोगी लगे तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, साथ ही कमेंट में अपने राय भी अवश्य दें और चैनल को सब्सक्राइब करते समय ऑल बटन को प्रेस अवश्य करें, जिससे हर लेटेस्ट जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो आइए शुरू करते हैं सावन के विषय में डिटेल में जानकारी और सावन में कितने सोमवार पड़ रहे हैं इस विषय में जानते हैं। साथ ही एक बात ये भी कहना चाहूँगी आप सभी मित्रों से कि अगर आप कोई भी व्रत उपवास शुरू करना चाहते हैं, पहली बार व्रत उठा रहे हैं तो सावन के महीने से उठा सकते हैं, चाहे वो शादीशुदा महिलाएं हों या कुंवारी कन्याएं हों। सावन के महीने में मंगला गौरी व्रत भी आता है, आप मंगला गौरी व्रत भी उठा सकते हैं। सावन के सोलह सोमवार भी ले सकते हैं और सावन से आप सोमवार के व्रत लेना आरंभ भी कर सकते हैं। ये कुंवारी कन्याएं और महिलाएं, शादीशुदा महिला दोनों के लिए। इसके अलावा आप कोई भी दिन का व्रत, जैसे साप्ताहिक व्रतों में से कोई भी व्रत आपको बताया है या पूर्णिमा का, अमावस्या का कोई भी व्रत बताया तो सावन के महीने से आप व्रत ले सकते हैं। जैसे कई व्रतों को भाद्रपद से या आश्विन से शुरू नहीं किया जाता, लेकिन सावन का महीना ऐसा महीना है इसमें आप कोई भी व्रत को शुरू कर सकते हैं। बहुत ही शुभ महीना होता है। इसके अलावा बहुत सी महिलाएं अपने बच्चों की कुंडलियां में लाना चाहते हैं शादी ब्याह के लिए, तो वो भी कर सकते हैं। सावन का महीना बहुत ही शुभ है, जैसा मैंने आपको पहले ही बता दिया है। आप कोई भी नए कार्य की शुरुआत सावन माह में कर सकते हैं। तो आप जानते हैं डिटेल से सावन का महीना कब से लग रहा है। इस वर्ष यानी कि 2024 में सावन का महीना 22 जुलाई से शुरू हो रहा है और सबसे खास बात है, बहुत ही अच्छा दिन है, सोने पर सुहागा कह लीजिए इसे कि इस दिन यानी कि 22 जुलाई के दिन सोमवार का ही दिन है, यानी शिव जी का दिन है। और सावन का महीना शिव जी के लिए बहुत ही प्रिय होता है, सोमवार तो शिव जी का होता ही है। और सोमवार जो आखिरी सोमवार होगा उन्नीस अगस्त को होगा। इस दिन सावन का महीना समाप्त होगा। देखिए कितना अच्छा दिन है। 22 जुलाई से सावन के सोमवार शुरू हो रहे हैं, सावन का महीना शुरू हो रहा है। इस दिन भी सोमवार का दिन है और 19 अगस्त को सावन समाप्त हो रहा।
इस दिन भी सोमवार ही है। साथ ही 19 अगस्त को रक्षाबंधन का पर्व भी है, तो बहुत ही अच्छा दिन है इस दिन। आप इस महीने यानी कि सावन में पाँच सोमवार आ रहे हैं, उनकी डिटेल से मैं कौन से दिन कब कब कौन सी डेट को सोमवार है इसके लिए आपको स्क्रीन पर लगा दूंगी, आप देख सकते हैं। इसके साथ ही सावन के विषय में मेरे चैनल, मेरे ब्लॉग Sangeeta's Pen डॉट कॉम पर डिटेल में पोस्ट लिखी हुई है, आप वहां पर जाके भी देख सकते हैं। आप पढ़ने के शौकीन हैं तो पढ़ सकते हैं, सुनने के शौकीन हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल पर आप यहाँ पर वीडियो देख सकते हैं। अब बात करते हैं सावन में सोमवार की तिथि। पहला सोमवार 22 जुलाई को होगा, दूसरा 29 जुलाई को, तीसरा सोमवार 5 अगस्त को, चौथा सोमवार 12 अगस्त को और अंतिम यानी कि पांचवा सोमवार 19 अगस्त को होगा, जिस दिन रक्षाबंधन भी है। अगर आप कंफ्यूज हैं तो मैं स्क्रीन पे इसे लिख भी दूंगी, डिटेल में मैं आपको बता चुकी हूँ। इन सभी सोमवार के बारे में मैं आपको अपने चैनल पर वीडियो बहुत जल्द अपलोड कर दूंगी, आप उन वीडियो को भी देख सकते हैं। तो ये थे सावन के सोमवार कब कब आ रहे हैं इस विषय में जानकारी। आप लोग इन सोमवारों को व्रत ले सकते हैं। अगर आप स्वस्थ नहीं हैं, दवाइयाँ चल रही हैं या आपको वीकनेस महसूस होती है, व्रत लेने के बाद आपको बहुत सारी दिक्कतें होती हैं, कई महिलाओं को वॉमिटिंग हो जाती है, तो आप लोग पूरे सावन में शिव जी को जलाभिषेक कर सकते हैं, जल चढ़ा सकते हैं और सावन के व्रत ना भी लें तो पूजा पाठ करके अपना खाना खा सकते हैं, दवाइयाँ खा सकते हैं। क्योंकि आजकल बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं, या वर्किंग लेडी होती है, ऑफिस जाना होता है, उन पर स्ट्रेस बहुत होता है काम का, हर कोई कुछ ना कुछ वर्क कर रहा होता है। तो अगर आप व्रत नहीं ले सकते हैं तो आप शिव जी को जल अर्पित कर सकते हैं, जलाभिषेक कर सकते हैं। भगवान भावना के भूखे होते हैं, भगवान कभी नहीं कहते कि आप भूखे रहें, व्रत उपवास लें। भगवान आपकी भक्ति से प्रसन्न होते हैं और भक्ति में ही शक्ति होती है, हम सभी जानते हैं। सावन आने में वैसे तो अभी कुछ समय है, लेकिन आप सावन का महीना लगने से पहले कुछ सामग्रियां जो पूजा संबंधी हैं और श्रृंगार संबंधी हैं और जलाभिषेक के लिए आवश्यक हैं, उन्हें लेकर रख लें। जैसे गंगा जल, आप कहीं पवित्र तीर्थ स्थल पर जा रहे हैं या फिर कोई और व्यक्ति जा रहा है तो गंगा जल अपने घर में सावन शुरू होने से पहले लेकर रख लें। आप खरीद कर भी रख सकते हैं, आप किसी तीर्थ स्थल पर भी जा रहे हैं तो वहाँ से भी ला सकते हैं। इसके साथ ही सावन के महीने में हरी चीज़ों का श्रृंगार, हरी साड़ी, हरे कपड़े, चूड़ियाँ, बिंदी, लगभग ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें हरी ही उपयोग में ली जाती हैं। तो आप अपने लिए हरी साड़ी या हरी चुंदरी, सूट, सलवार जो भी पहनकर आप कंफर्टेबल होते हैं उसे लेकर रख लें या सिलने को दे दें, क्योंकि अभी तो टाइम है, लेकिन जब सावन का सोमवार शुरू हो जाएगा, सावन का महीना शुरू हो जाएगा तो आपको सिलाई के लिए टेलर भी नहीं मिल पाएंगे। तो पहले इन चीज़ों को रख लें। अगर आप अपने पीहर मायके जा रही हैं तो वहाँ से सावन के महीने में पहनने के लिए हरी चूड़ियाँ अवश्य लाएं, क्योंकि श्रृंगार की ज़्यादा से ज़्यादा सामग्री पीहर से लाते हैं तो बहुत अच्छा होता है, मायके जाने पर लाते हैं तो बहुत अच्छा होता है। अभी समर वैकेशन भी हुए थे तो उस बीच अगर आप मायके से आए हैं तो शायद आप ग्रीन कलर की बैंगल्स लेके आए होंगे, चूड़ियाँ, कड़े, कुछ भी, या हरी वस्तुएं, कपड़े हमारे माता पिता हमें उपहार देते तो आप कह सकते हैं कि मुझे हरे कलर की ही चीज़ें दें, क्योंकि एक तो मायके से आया हुआ उपहार हो जाएगा और दूसरा आपके सावन में उपयोग में भी आ जाएगा। इस महीने हम मेहंदी भी अपने हाथों पर रचाते हैं। सावन का महीना है और शिव जी और माता पार्वती का महीना है तो माता पार्वती को भी श्रृंगार की चूड़ियाँ, मेहंदी, श्रृंगार जो सोलह श्रृंगार होते हैं, इन सभी सामग्रियों को अर्पित करें और अपने लिए भी इनको पहले से ही लेकर रख लें। इसके साथ ही कहा जाता है कि भगवान भोलेनाथ को गन्ने का रस या गुड़ डाला हुआ जल चढ़ाने के लिए हमें पीतल का लोटा लेकर रख लेना चाहिए या फिर स्टील का लोटा है तो वो भी आप उपयोग में ले सकते हैं। लेकिन कहा जाता है कि जो तांबे का पात्र होता है जिससे हम सूर्यदेव को जल अर्पित करते हैं, हमारे मंदिर पर जो पात्र होता है तांबे का, उस पर गुड़ या गन्ने का रस नहीं डाला जाता है क्योंकि ये मदिरा के समान हो जाता है। इसलिए आप महिला हैं या पुरुष या अविवाहित कन्याएं हैं तो आप एक छोटा सा स्टील का या पीतल का लोटा लेके रख ला। अगर आप शिव जी को गन्ने का अभिषेक या गुड़ मिले हुए जल का अभिषेक कराना चाहते हैं, अगर आप दूध का अभिषेक कराना चाहते हैं तो उसके लिए स्टील का लोटा सर्वोत्तम है। लेकिन दूध भी तांबे के जल में या, या तांबे के पात्र में, पीतल के पात्र में नहीं दिया जाता है क्योंकि विष के समान बन जाता है। तो इन बातों का ध्यान रखें और इन सभी सामग्रियों को लेकर पहले ही रख लें। आप जो भी श्रृंगार की सामग्रियां होती हैं उन्हें भी रख लें और ये लोटा, गंगा जल, इन सभी चीज़ों को भी लेकर रख लें। साथ ही बहुत से लोग सावन के महीने में लहसुन, प्याज या तामसिक भोजन, मांस, मदिरा, इन चीज़ों का भी परहेज करते हैं। बहुत से लोग तो एक ही समय भोजन करते हैं, वो भी फलाहार के रूप में। बहुत सारे लोग पूरे सावन में व्रत रखते हैं। जो लोग सात्विक भोजन खा रहे हैं उनके लिए तो बहुत अच्छी बात है, वो हर दिन ऐसा कर रहे हैं। तो अगर जो नहीं कर पा रहे हैं, आप व्रत के दिन तो कम से कम सात्विक भोजन का उपयोग करें। और इन दिनों सावन में 22 जून से ही 5 जुलाई तक आद्रा नक्षत्र लगा हुआ है। आद्रा नक्षत्र में क्या-क्या किया जाता है, इसके क्या-क्या लाभ हैं, किस लिए ये किया जाता है, इस विषय में भी मेरे चैनल पर वीडियो है। लेकिन यहाँ पे संक्षिप्त में आपको बता दूं कि आद्रा नक्षत्र के टाइम पे बिहार, यूपी में ये ज़्यादा मनाया जाता है और सबसे ज़्यादा इससे भगवान प्रसन्न होते हैं। भगवान इंद्रदेव, विष्णुदेव और शिव जी को प्रसन्न किया जाता है। ये मानसून के आने के लिए किया जाता है और इन दिनों दाल की पूड़ी और खीर का भोग लगाया जाता है। बहुत से लोग साग सब्जी का भी भोग लगाते हैं, घर में भी बनाते हैं और आस पड़ोस में भी बांटते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा इन दिनों खीर और जो दाल की पूरी होती है उसका भोग लगाया जाता है। और आप इस भोग को तुलसी जी को, शालिग्राम जी को, लड्डू गोपाल जी को, भोलेनाथ जी को, दे सकते हैं। और अगर आप चाहें लड्डू गोपाल जी को और शालिग्राम जी को भोग लगा रहे तो आप इसमें तुलसी पत्र अवश्य डालें। तो आज के वीडियो में मैंने आपको संक्षिप्त में बता दिया कि आद्रा नक्षत्र कब है, रक्षाबंधन कब है, इन दोनों के विषय में मैं ऑलरेडी वीडियो डाल भी चुकी हूँ और और डिटेल से वीडियो में अभी एक दो दिनों में डाल दूँगी। लेकिन इस वीडियो में मैंने सावन के विषय में आपको जो जो जानकारियाँ दी हैं कि हमें क्या क्या चीज़ें लेनी है, कब से सावन आरंभ हो रहा है, कितने व्रत सावन में आ रहे हैं, ये वीडियो मैंने इसीलिए इतने दिन पहले बना ली है कि आप लोग अभी से ही अपनी सभी सामग्रियाँ लेकर रख लें, जिससे आपको उपवास व्रत के दिन किसी भी तरह तरह की कोई भी दिक्कत ना हो और आप आसानी से शिव जी को प्रसन्न कर सके, अपने वैवाहिक जीवन को खुशहाल बना सके और जो अविवाहित लड़कियां हैं वो भी अपना मनपसंद जीवन साथी पा सके। तो आज का वीडियो अब यहीं पर समाप्त करती हूँ। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके अवश्य बताएं। कमेंट में जय माता दी, हर हर शंभो अवश्य लिखें। किसी भी विषय पर अगर आप और जानना चाहते हैं तो आप कमेंट के माध्यम से अपने राय दे सकते हैं। अगर आपका कोई क्वेरी है, कुछ पूछना चाहते हैं तो वो भी आप कमेंट में पूछ सकते हैं। इसके साथ ही अगर आप पढ़ने के शौकीन हैं तो मैंने बताया कि Sangeeta's Pen डॉट कॉम मेरा ब्लॉग है, वहाँ पर जाके आप डिटेल में किसी भी टॉपिक पे, व्रत उपवास से संबंधित, पूजा पाठ से संबंधित किसी भी टॉपिक पे डिटेल से पढ़ सकते हैं। वहाँ पे मैंने हेल्थ के विषय में भी बहुत सारी पोस्टें लिखी हुई हैं, आप उन्हें भी देख सकते हैं। तो आज का वीडियो यहीं पर समाप्त करती हूँ। आपका दिन शुभ रहे, भोलेनाथ की, लड्डू गोपाल की आप पर कृपा बनी रहे। हर हर शंभू।